Hello everyone, welcome back to my svmedicourse channel and today we will discuss about some important terms related to menstruation. So menstruation को हम हिंदी में मासिक धर्म कहते हैं। तो मासिक धर्म या फिर menstruation से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट टर्म्स आते हैं इस वीडियो में आज हम समझेंगे। तो menstruation का सबसे पहले हम डेफिनेशन समझते हैं। Menstruation is also known by the terms menses. Menstruation को कुछ अलग अलग टर्म्स दिए गए हैं, जैसे कि menstruation को हम मेंसेस कहते हैं, मेंस्ट्रुअल पीरियड कहते हैं, menstrual cycle कहते हैं या फिर पीरियड कहते हैं, जो कि हर एक फीमेल में प्यूबर्टी एज के बाद ये menstrual cycle स्टार्ट होता है, जो कि ये क्या है, एक नॉर्मल कंडीशन है। उसके बाद प्यूबर्टी एज यानी कि टेन इयर्स के बाद ये menstrual cycle स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद फोर्टी फाइव या फिफ्टी इयर्स के बाद ये menstruation बंद हो जाता है। तो इसके अंतर्गत जितने भी टर्म्स आते हैं इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हम देख लेते हैं it is twenty eight days cycle. जो मेंस्ट्रुअल पीरियड का जो साइकिल होता है वो नॉर्मल कितना होता है, अट्ठाईस दिन का होता है। Regularly in female from puberty to menopause. और ये कब से कब तक चलता है, तो प्यूबर्टी एज से स्टार्ट होता है और मीनोपॉज यानी कि 45 ईयर तक ये चलता रहता है। उसके बाद ये क्या हो जाता है, menstrual cycle आना बंद हो जाता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को देख लेते हैं। पहले हम abnormal menstrual cycle के टर्म्स को देखेंगे। यहाँ पे हमने एक लिस्ट तैयार की, यहाँ पे हम एक एक करके देखते हैं, जिसमें फर्स्ट पॉइंट है amenorrhea. Amenorrhea का मतलब क्या होता है, अब्सेंस और लेक ऑफ menstruation. किसी फीमेल में क्या हो रहा है, menstrual cycle अब्सेंस हो जा रहा है कुछ महीनों के लिए या फिर कुछ ईयर्स के लिए, या फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल्स में लेक, लेक देखने को मिल रहा है, कमी देखने को मिल रही है। तो ये क्यों होता है? मे भी हो सकता है कि एक्सेसिव एक्सरसाइज करने की वजह से, या फिर उसका वेट बहुत कम है, या फिर अच्छा न्यूट्रिशन नहीं ले रही है, तो इसकी वजह से amenorrhea का कंडीशन देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है dysmenorrhoea. Dysmenorrhoea का मतलब क्या होता है, पेनफुल menstruation और मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स। मतलब menstruation के दौरान उसको बहुत ज़्यादा पेन होगा या फिर मेंस्ट्रुअल क्रैम्प होगा, तो उसको हम टर्म्स क्या देते हैं, dysmenorrhoea बोलते हैं। नेक्स्ट वन है metrorrahagia. Metrorrahagia का मतलब क्या होता है, irregular acyclic bleeding from uterus. Uterus के थ्रू क्या हो रहा है, इरेगुलर एसाइक्लिक ब्लीडिंग हो रही है। जैसे कि जो 28 डेज का जो साइकिल है वो 28 डेज का साइकिल ना होकर कभी 15 डेज पे उसका menstrual cycle आ जा रहा है, कभी क्या है 30 डेज के बाद आ रहा है, तो ऐसे करके क्या हो रहा है, इरेगुलर उसकी menstrual cycle है। नेक्स्ट वन है polymenorrhoea. Polymenorrhoea का मतलब क्या होता है, menstrual cycle is shorter than 21 days. मतलब जो menstrual cycle का जो नॉर्मल साइकिल डेज होता है वो 28 डेज का होता है, लेकिन polymenorrhea में क्या हो रहा है, 21 डेज पे ही उसका menstrual cycle आ जा रहा है। नेक्स्ट वन है ओलिगोमिनोरिया, जस्ट इसका अपोजिट। Polymenorrhea में क्या है कि टाइम से पहले ही, मतलब 28 डेज से पहले ही menstrual cycle आ जा रहा है।
और ओलिगोमिनोरिया का मतलब क्या है कि लंबा टाइम लगा रहा है, मतलब menstrual cycle occurring more than thirty five days. जो menstrual cycle अकर हो रहा है, कब हो रहा है, थर्टी फाइव डेज के बाद हो रहा है, तो उसको हम कहते हैं ओलिगोमिनोरिया। नेक्स्ट वन है हाइपोमिनोरिया। हाइपो का मतलब क्या होता है, डिक्रीज या फिर कम होता है। तो मिनोरिया रिलेटेड टू menstrual cycle. तो हाइपोमिनोरिया का मतलब क्या है, menstrual bleeding usually scanty less than thirty M L and less than two days. मतलब जो मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हो रही है वेजाइना के थ्रू वो स्कैंटी हो रही है, धब्बे जैसी हो रही है, क्योंकि जो ब्लीडिंग अमाउंट है वो कितना है, थर्टी एम एल है, मतलब तीस एम एल ही उसकी ब्लीडिंग अमाउंट हो रही है। और जो डेज है कितने दिन के लिए रह रहा है, जो नॉर्मली फाइव डेज के लिए रहता है, लेकिन उस फीमेल में क्या है, टू डेज के लिए ही रह रहा है, तो उसको हम कहते हैं हाइपोमिनोरिया बोलते हैं। नेक्स्ट टर्म है मिनोरेजिया। मिनोरेजिया का मतलब क्या होता है, जस्ट हाइपोमिनोरिया का अपोजिट। मिनोरेजिया का मतलब होता है हैवी और प्रोलॉन्ग्ड वेजाइनल ब्लीडिंग। जो भी वेजाइनल ब्लीडिंग हो रही है वो हैवी हो रही है और लंबे टाइम के लिए हो रही है, मोर देन सेवन डेज या फिर इससे भी अधिक हो सकती है। नेक्स्ट है क्रिप्टोमिनोरिया। क्रिप्टोमिनोरिया का मतलब क्या होता है, menstruation अकर्स, menstruation तो अकर्स हो रहा है बट इज़ not visible, लेकिन वो दिखाई नहीं दे रहा है। क्यों नहीं दिखाई दे रहा है, due to obstruction of outflow tract, क्योंकि आउटफ्लो ट्रैक्ट में कोई ना कोई अबस्ट्रक्शन आ गई है। मीन्स कि menstruation अकर्स हो रहे हैं लेकिन जो ब्लीडिंग है वो यूट्रस में ही कलेक्ट हो जा रही है या फिर वेजाइना में ही कलेक्ट होके रह जा रही है, वो वेजाइना के वेजाइनल ओपनिंग के थ्रू बाहर नहीं आ रही है, तो उसको हम कहते हैं क्रिप्टोमिनोरिया। नेक्स्ट वन है मिटल स्मीयर सिंड्रोम। इसका मतलब क्या होता है, पेन एसोसिएटेड विथ ओवुलेशन, मतलब ओवुलेशन के दौरान क्या हो रहा है कि उस फीमेल को पेन हो रहा है। ओवुलेशन कब होता है, क्योंकि 28 डेज का नॉर्मल menstrual cycle होता है, तो 14 डेज पे क्या होता है, ओवुलेशन होता है। तो 14 डेज में क्या हो रहा है, उसको पेन हो रहा है, उस कंडीशन को हम कहते हैं मिटल स्मीयर सिंड्रोम। तो अभी तक हमने कुछ abnormal menstrual cycle के टर्म्स को देखें। अब हम देखेंगे कुछ नॉर्मल कंडीशन क्या होते हैं, मीन्स कि मिनार्की क्या होता है और मेनोपॉज क्या होता है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, जो कि ये क्या है, नॉर्मल है। तो मिनार्की मीन्स क्या होता है, it is the first menstrual period of start of menstruation in human females. मतलब जो ह्यूमन फीमेल्स है उसमें जब पहली बार menstrual cycle आता है उस कंडीशन को हम कहते हैं मिनार्की। और मेनोपॉज क्या होता है, it is the end of menstrual period और menstruation इन ह्यूमन फीमेल्स। जो फीमेल्स होती है लास्ट जो menstrual cycle होता है उसको हम कहते हैं मेनोपॉज। मतलब कि अब जो menstrual cycle है अब उसमें बंद होने वाला है, ख़त्म होने वाला है, परमानेंट स्टॉप होने वाला है, तो उसको हम कहते हैं मीनोपॉज। मिनार्की में क्या था कि फर्स्ट menstrual cycle था और मीनोपॉज में क्या है कि अब menstrual cycle एंड हो रहा है, तो उसको हम कहते हैं मीनोपॉज, जो कि 45 ईयर पे या फिर कहीं कहीं 50 भी एज देखने को मिल रहा है। और मिनार्की का एज क्या होता है, 10 ईयर या फिर 12 ईयर देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम देखेंगे menarche. It occurs around 11 to 16 year of age, जो कि अभी हमने बताया कि मिनार्की का एज क्या होता है, 10 या फिर 11 टू 16 ईयर का एज होता है। इस एज में क्या होता है, उसको फर्स्ट menstrual cycle आ जाता है। नेक्स्ट वन क्या है, मेनोपॉज का एज क्या होता है, it occurs at around 45 to 50 years of age. मतलब इसमें, अ, मेनोपॉज का एज क्या होता है, 45 टू 50 ईयर्स के एज में उसका जो menstrual cycle होता है परमानेंट के लिए स्टॉप हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे, नेक्स्ट डिफरेंस क्या है, menarche. It marks the beginning of reproductive phase of a female. मतलब कि ये क्या होता है कि फीमेल के रिप्रोडक्टिव फेज को, अ, मार्क्स, मतलब कि वो साइन एक है एक टाइप का कि प्यूबर्टी एज उस फीमेल को आ गई है, तो मतलब मिनार्की जब आता है तो ये ऐसा साइन दिखाता है कि उस फीमेल में अब प्यूबर्टी आ गई है। नेक्स्ट है it marks the end of reproductive phase of a female. और इसमें क्या है कि अब रिप्रोडक्टिव फेज के, अ, एंड साइन को, अ, इसमें डिनोट करवाता है। नेक्स्ट वन है there is elevated level of oestrogen. जो फीमेल में एस्ट्रोजन जो हार्मोन होता है मिनार्की के दौरान उस हार्मोन्स का जो लेवल होता है एलिवेट हो जाता है। बट मेनोपॉज के दौरान क्या होता है, there is decline in the level of oestrogen. इसमें क्या है, एस्ट्रोजन का जो लेवल होता है वो डिक्लाइन, कमी देखने को मिलती है मेनोपॉज के कंडीशन में। जब मिनार्की आता है, मतलब फर्स्ट menstrual cycle आता है, उस दौरान उसमें क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलता है, जैसे कि इरिटेबिलिटी होगी उस, अ, गर्ल्स को, मूडनेस होगी, एक्ने देखने को मिलेगा उसके फेस पे, और जो, अ, पीरियड है, जो menstrual cycle है, तो स्टार्टिंग में क्या होगा, इरेगुलर रहेगा। नेक्स्ट है मेनोपॉज। इसमें क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, जैसे ब्लॉटिंग देखने को मिलेगा, लेक ऑफ स्लीप देखने को मिलेगा, weight gain, hair loss and जो स्किन है वो ड्राइनेस देखने को मिलेगा। तो ये था मिनार्की और मेनोपॉज में डिफरेंस।